नमस्कार, आप देख रहे हैं स्पेशल स्टोरी और मैं हूं आपके साथ वक्ता। Aryan khan की जमानत याचिका एक बार फिर से खारिज कर दी गई है। अब शाहरुख खान की नजरें और उम्मीदें हाईकोर्ट पर टिकी हुई हैं, पर यह केस एकदम वैसा ही होता जा रहा है जैसा कि रिया चक्रवर्ती का था। रिया को भी एक महीने जेल में बिताना पड़ा और ठीक वैसे ही अब आर्यन का भी केस हो चुका है। हाईकोर्ट में सुनवाई होनी है। अब हाईकोर्ट में क्या होगा, जेल या बेल, इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Capital TV की न्यूज़ एडिटर तृप्ति श्रीवास्तव जी। तृप्ति मैम, आपको बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
मैम, आर्यन को और कितनी रातें जेल में काटनी पड़ सकती हैं अब, और हाई कोर्ट का अब क्या होगा? हाई कोर्ट में ये मामला पहुंच गया है, क्या प्रोसेस होगा?
देखिए, हमने है ना पहले भी अपने वीडियो में जब हमने डिस्कस किया था, मैंने आपको बताया था कि यही सतीश मानशिंदे थे जो कि रिया चक्रवर्ती के केस में सेम चीज़ें देख चुके हैं। उन्हें भी यही एनसीबी थी, यही समीर वानखेड़े थे और पिछले साल का ही ये मामला है। उन्होंने देखा था कि कैसे Sessions court से भी रिया चक्रवर्ती को बेल नहीं मिली थी, उसके भी WhatsApp chats ही थे जिनको आधार बनाया गया था। उसके बावजूद अगर सतीश मानशिंदे ने एनसीबी को बहुत हल्के में ले लिया तो फिर उनको बहुत महंगे और अपनी फीस कम कर देनी चाहिए, इतने महंगे वकील कहलाना नहीं चाहिए, क्योंकि आज तो उनको पूरी उम्मीद थी।
जी।
एक तो ये हर बार बहुत ओवर कॉन्फिडेंस से जाते हैं, चाहे वो सतीश मानशिंदे हो चाहे अमित देसाई हो।
जी।
और मुझे लगता है कि शाहरुख खान इस बात पे ज़्यादा गुस्सा होते होंगे कि भाई अगर तुम नहीं दिलवा सकते हो तो ऐसे यकीन तो मत दिलवाओ, वो कुछ और रास्ता करे या जो भी है।
हम्म।
इन्होंने क्या किया, ये जब वहाँ पहुंचे हैं और एनसीबी इस बार इनसे एक कदम आगे चल रही है।
हम्म।
एनसीबी सबक सीख गई है इनसे कि पिछले बार इन्होंने क्या-क्या नाटक किए थे या उसके बाद काफ़ी सवाल उठे थे ना कि कैसे रिया चक्रवर्ती को बेल मिल गई है, एनसीबी ने क्या किया क्या नहीं किया। एनसीबी ने सबक सीखा है, एनसीबी इस बार सबूतों के साथ चल रही है।
हम्म।
जैसे ही Sessions court में जब फैसला आने वाला था, पौने तीन बजे जब जज ने बोला था कि हम पौने तीन बजे वो फैसला सुनाएंगे, उसके ठीक पहले जब ये गए थे, ये एक और सबूत लेकर पहुंच गए कि एक्ट्रेस से किसी से बात करता था Aryan khan और ये रहे उसके सबूत। अब इस चीज के लिए सतीश मानशिंदे और अमित देसाई तैयार ही नहीं थे, उन्हें उम्मीद ही नहीं थी कि एनसीबी एक और नया सबूत लेकर आ जाएगी।
हम्म।
एक चीज मैं आपको बताती हूँ, जैसे कि लोग बोल रहे हैं कि एनसीबी क्यों चाह रही है कि बार-बार जमानत याचिका खारिज कर दी जाए या जमानत में डिले होता जाए। देखिए, जमानत तो इस केस में मिल ही जाएगी, आज नहीं कल नहीं थोड़े दिनों बाद मिल जाएगी, क्योंकि बेल जब तक उनकी जांच चल रही तब तक तो मिल, यानी आगे चल के मिल जाएगी। लेकिन ये डिले करने का मतलब ये होता है कि इसमें एनसीबी, आप देखिए जब जब डिले हुआ है, चाहे वो रिमांड पे लिया हो चाहे फिर उसके जुडिशियल कस्टडी में भेजा हो, एनसीबी लगातार सबूत और गवाह इकट्ठे कर रही है। उसको पूरा पूरा टाइम मिल रहा है Aryan khan के खिलाफ सबूत और गवाह इकट्ठा करने का, और हर सुनवाई के दौरान वो पहुंच जाती है, ये रहे नए सबूत, ये रहे नए गवाह। अगर जमानत मिल जाती तो फिर वो नया केस की जब सुनवाई होती, जब केस लगता, फिर वो खिंच जाता मामला और वो चीज Aryan khan के लिए आसान हो जाती।
जी।
तो यहाँ पर एनसीबी यानी जो शाहरुख खान के वकील हैं सतीश मानशिंदे, अमित देसाई, इनसे एक कदम आगे चल रही है। अब बॉम्बे हाईकोर्ट की आपने जब मुझसे बात पूछी है तो मैं आपको बता देती हूँ कि अभी तो इनको यही लग रहा होगा सतीश मानशिंदे को कि जैसे रिया को बॉम्बे हाईकोर्ट से उन्होंने जमानत दिलवा दी थी वही काम यहाँ करेंगे, लेकिन ये एक चीज़ भूल रहे हैं कि आज एक बार फिर उन्होंने एनसीबी ने एक बार फिर नए सबूत दे दिए कि ये एक्ट्रेस से ड्रग चैट करता था। अब जब बॉम्बे हाईकोर्ट में ये मामला जाएगा और जब सुनवाई होगी तो नए सिरे से नए सबूतों पर होगी। ये नए सबूत कैसे मिले? क्योंकि आर्यन अभी जेल के अंदर है और एनसीबी लगातार मेहनत से काम कर रही है, उसको पता है कि अभी जितना कुछ हम जुटा सकते हैं वो जुटा लेते हैं और वो नए सबूतों के साथ चली जाएगी। और वहां पर अगर सुनवाई के दौरान ये साबित करने में या दलीलें उसकी पुख्ता हुई कि ये ड्रग चैट में और ड्रग नेक्सस से जुड़ा हुआ पूरा मामला है, तो इस बार सतीश मानशिंदे के लिए रिया चक्रवर्ती की तरह आर्यन खान को बॉम्बे हाई कोर्ट से बेल दिलाना आसान नहीं होगा।
जी मैम, अभी आपने एक एक्ट्रेस की बात की जिसका, जिससे लिंक मिला है कि आर्यन ने उसके साथ ड्रग्स चैट की है, ये एक्ट्रेस कौन है?
देखिए, ये एक्ट्रेस कौन है ये तो नहीं कहा जा सकता क्योंकि एनसीबी ने खुलासा नहीं किया, लेकिन मैंने आपको पहले भी बताया था कि कई सारे स्टार किड्स हैं जो विदेश भाग रहे हैं, उन्होंने टिकट्स कटवाने शुरू कर दिए हैं।
जी।
और ये भी मैंने आपको बताया था कि आर्यन खान शाहरुख खान का बेटा है, अगर उसके जो दोस्त होंगे तो वो कोई छोटे मोटे लोग नहीं होंगे, ज़्यादातर सेलिब्रिटीज़ के बच्चे ही उसके दोस्त होते हैं। और अगर चैट है और अगर वो ड्रग चैट करता है तो किसी ना किसी से उसने ये चैट की होगी और वही लोग अब निशाने पर हैं और कई लोग इसीलिए अपने बच्चों को विदेश भेजने की कोशिश में जुटे हुए हैं। अब ये खुलासा एनसीबी इसलिए अभी नहीं करेगी क्योंकि जब तक वो उस एक्ट्रेस के खिलाफ सबूत इकट्ठे ना कर ले, हो सकता है रडार पे हो, हो सकता है वो उसे भी अरेस्ट कर ले, क्योंकि कड़ियां तो एक दूसरे से जोड़ी जाएंगी ना।
जी।
अगर जोड़ते हैं तो आप ये मान के चलिए कि अभी बहुत तहलका मचने वाला है और एक आध स्टार किड और अंदर चला गया तो फिर पूरा बॉलीवुड है ना, वहां पे जो अभी थोड़ा तूफान सा था ना, वहां पर एकदम से भूचाल आ जाएगा।
जी, तो मैम क्या शाहरुख खान को ये सोच लेना चाहिए कि अब उनके बेटे की दिवाली भी जेल में ही बीतेगी, वो दिवाली तक भी घर वापस नहीं आ सकते?
देखिए, शाहरुख खान तो बिल्कुल नहीं चाहेंगे कि वो अपने बेटे को दिवाली तक वहां पर रखें, लेकिन मौका ऐसा पड़ रहा है क्योंकि अभी Sessions court ने फैसला सुनाया, अब आपको हाई कोर्ट में जाके अर्जी लगानी पड़ेगी, यानी जो पूरा प्रोसेस Sessions court के लिए किया गया था वो पूरा जो है वो यहाँ पे।
वो सेम प्रोसेस करना होगा।
अब इस बीच में दिक्कत ये आ रही है कि छुट्टियां पड़ रही हैं, त्योहारों का सीजन आ रहा है, कोर्ट जो है वो अपने हिसाब से क्या समय देती है, सुनवाई की क्या तारीख देती है, सुनवाई में कितना वक्त लगता है।
हम्म। जी।
अगर इसी तरह वक्त लग गया और इसी तरह डेट्स पे आगे बढ़ती रही, तारीख पे तारीख मिलती रही, तो फिर बहुत मुश्किल है कि वो दिवाली के पहले बाहर निकले। अगर उससे पहले आ, आने वाले कुछ ही दिनों में फैसला हो जाता है, सुनवाई हो जाती है, तब तो उम्मीद की जा सकती है और उसमें भी जमानत मिल जाती है तब तो ठीक है। और इस बार सतीश मानशिंदे और अमित देसाई से बहुत ज़्यादा उम्मीद है, मुझे नहीं लगता शाहरुख खान कर रहे होंगे। अब वो क्या पता कुछ नया, कोई नया वकील लेकर आए या कोई नया उनका, उनकी टीम बने पूरी, उसके ऊपर भरोसा करते हैं, या फिर सतीश मानशिंदे, अमित देसाई हाई कोर्ट में बेल दिलवा पाते हैं या नहीं दिलवा पाते, इस पे आप संशय बना हुआ है।
अब शाहरुख नया वकील करेंगे ये तो आने वाली सुनवाई में ही, हाईकोर्ट में ही पता चलेगा, लेकिन अभी मानशिंदे और अमित देसाई क्या सोच रहे होंगे, ऐसा क्या नया जुटाने की कोशिश करेंगे जो एनसीबी को मात दे सके?
वो जुटाएं बाद में, पहले समझे कि उनके साथ हो क्या रहा है।
जी।
वो फिलहाल तो यही समझने की कोशिश कर रहे होंगे कि ये एनसीबी कर क्या रही है। वो जिस बात पे बहस करते हैं, एनसीबी का इस बार का जो एटीट्यूड है वो बिल्कुल ही अलग है। पिछले बार जो रिया चक्रवर्ती के दौरान की सुनवाई हुई थी तब लगता था एनसीबी प्रूव करे, लेकिन इस बार एनसीबी इतने कॉन्फिडेंट के साथ गए, इतनी और ये सतीश मानशिंदे और अमित देसाई ओवर कॉन्फिडेंस के साथ गए और इसीलिए ये मुंह की खा रहे हैं।
हम्म।
इनको जिस बात पे बहस हो रही है ये उससे मुद्दा भटकाने की कोशिश कर रहे हैं और एनसीबी इतने पुख्ता सबूतों के साथ कानूनी जो चीज़ें होती हैं उसने कानूनी तौर पर अपनी इतनी मजबूत तैयारी कर रखी है कि उसका तोड़ सतीश मानशिंदे और अमित देसाई नहीं निकाल पा रहे हैं, क्योंकि वो मुझे नहीं लगता कि अभी तक मामले को इतना सीरियसली भी ले रहे थे।
जी, तो मैम शाहरुख खान बहुत नाराज चल रहे हैं मानशिंदे और अमित देसाई से। अब इनकी अगली कोशिश क्या रहेगी, क्या कुछ कर पाएंगे उन्हें मतलब खुश करने के लिए? जितनी फीस ले रहे हैं उस अकॉर्डिंग काम तो नहीं कर रहे हैं।
देखिए, फीस के अकॉर्डिंग काम नहीं हो रहा और जो शाहरुख खान चाह रहे हैं, फीस तो शाहरुख खान जितना चाहे उतनी दे सकते हैं, लेकिन काम तो करके दें। फिलहाल तो ये दौड़ लगाएंगे जो कि लगानी इन्होंने शुरू कर दी है कि बॉम्बे हाई कोर्ट से सुनवाई की तारीख जल्द से जल्द मिल जाए, क्योंकि अपील करने के बाद तारीख मिलना और फिर तारीख के बाद सुनवाई होना, सुनवाई के बाद हमने देख लिया जो Sessions court में होता है वही पूरा प्रोसेस होता है।
जी।
तो सतीश मानशिंदे और अमित देसाई अभी शाहरुख खान को यही दिलासा दे रहे होंगे कि आप चिंता मत करिए, हम जल्दी से जल्दी बॉम्बे हाई कोर्ट में सुनवाई करेंगे, जबकि ये बॉम्बे हाई कोर्ट को फैसला लेना है कि वो सुनवाई की तारीख कब देती है। तो इस अभी ये तो आप तय मानिए कि सतीश मानशिंदे और अमित देसाई से बेहद नाराज होंगे शाहरुख खान और निश्चित तौर पर वो कोई विकल्प ढूंढ रहे होंगे।
जी मैम, बहुत बहुत धन्यवाद इतनी जानकारी के लिए। एक बार फिर से Aryan khan को Sessions court से बड़ा झटका लगा है। शाहरुख के बेटे को राहत नहीं मिली है, उनकी लीगल टीम भी कुछ खास नहीं कर पाई है। अब ये मामला हाई कोर्ट में है और इसकी सुनवाई जल्द होगी। देखना होगा कि शाहरुख और गौरी के बेटे के घर लौटने की मन्नत हाई कोर्ट पूरी करेगा या नहीं। फिलहाल दीजिए इजाजत, बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।